ओम नमस्षिवाय शिवजी सदासाः ओम नमस्षिवाय गुरुजी सदासाः गुरुजी की प्यारी प्यारी संगत को जै गुरुजी गुरुजी टूड़े ब्लेसिंग्स चैनल को शेर करें और सबस्क्राइब करें और साथ में लगए बेल आइकान के बटन को प्रेस करके आल पर क्लिक कर दे ताकि डेली अप्लोड होने वाले गुरुजी की सत्संग और ब्लेसिंग संगर जी आप तक पहुंच सके अपना सत्संग गुरुजी की इस प्यारे से चैनल पर अप्लोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देगे अपना सत्संग आडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मैट में हमें भेज सकते हैं जै गुरुजी संगर जी आज के सत्संग में इतनी ब्लेसिंग्स हैं कि सिर्फ एक बार अंकल ने अमरित विला किया और उनको क्या एक्स्पियेंस हुए उसके अंदर बहुत प्यारा सत्संग है और इस सत्संग हमारे साथ शेयर किया उदेपुर से भूशन अंकल जी ने हाँ जी उदेपुर से भूशन अंकल जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर किया मैं दिल से उनका शुकराना करता हूँ कि उनने गुरुजी से आगया लेकर गुरुजी किस प्यारे से चैनल पर अपना सस्थंग शेयर के चले सस्थंग स्टार्ट करते हैं जै गुरुजी ये मेरे गुरु माराज की जै अनन्तम अनन्तम शुकराना जै गुरुजी मेरे प्यारे बड़े भाई जै गुरुजी मेरे शुकराना माराज मेरे परम पूजी नहीं है शुकराना माराज जैगुरू जी नारंग अंकल जैगुरू जी पूरी संगत को जैगुरू जी जो संगत नहीं है उनको भी जैगुरू जी उनका भी भला करें गुरू बावास अपका जो संगत है और जो संगत नहीं है और जो जूट रही है उन स जो गुरु जी बुलाएंगे मैं अपना ये स्थे शेयर करूंगा, ऐजही का ससंग अमरेत यपेले ज़ल ला कर रहा हूं, पहली बार मैंने सूब ऊठके जल्दी अमरे त्वेला किया है, उसके रिकार्डिक, मैं अपने ससंग का आरम करता हूं, संगत जी मैं आज जब सुबह उठा हूँ गुरू जी कहते हैं कि अपना ससंग शुरू करने से पहले अपने पूर जब से जुड़े हो तब से शुरू कर तो मैं इस जनम का तो इतना ही बता सकता हूँ कि मैं गुरू जी से 2022 के दिसंबर महीने में जुड़ा हूँ दीरे दीरे मेरा अटेच्मेंट बहुत जादा बढ़ने लगा है मेरे बड़े भाई के प्रती और क्योंकि मैं इनको अपने गुरू को बड़ा भाई मानता हूँ दिल से मानता हूँ और मैं बहुत अच्छा लग बड़े भाई मेरे को बहुत ध्यान रखते हैं तो मैं यह कहना चाहरा था अंकल के आज जब मैं आज पहली बार में जल्दी उठा जल्दी उठके पहली बार मैंने मतलब यहूं गुरू जी का वह अम्रत वेला किया पहली बार जीवन में गुरू बानी सुनी सब्स या पंदर से मेरी रूख खड़ी हो गई जब मैं मंतर जाप कर रहा था तब मैं पाट कर रहा था एकदम से मेरे को महसूस होने लगा कि कोई मेरी शरीर को टच कर रहा है पीछे से हलका हलका सा टच आ रहा है तो मैंने जब पीछे मुड़के देखा पाट करते वक्त तब कोई नहीं था पर जब तक मैं मंत्ल जाब करता रहा तब तक वो touch मेरा को महसूस होता रहा, जहे गरू जी मेरा को नहीं पता कि है रही पर मुझे फेर्ग्रेंस आना शुरू हुआ मैंने डियो मेरी बॉड़ी पे लगाया पर उडियो की परफ्यूम और डियो का जो जो उसकी जो गंद थी सुगंद थी वो और जादा तेज हो गई एकदम से तेज हो गई तो मुझे मेरा जो मनना है मैंने जो सुना है और जो महसूस किया है जब गुरू जी आते हैं तब फेर्ग्रेंस बहुत तेजी से आती है तो मैं ये बहुत बहुत अभार और धन्यवाद करता हूँ गुरू बाबा का कि आपने मुझे सुबह ये मौका बक्षा और मेरे को मैसूस करा है कि आप मेरे पास है मैं एक और छोटा सा ससंग शेयर करूँगा कि मेरे को मस्कूलर डिस्टॉपी है और मेरे को इलाज के लिए कहीं कोई पैसा फंड नहीं दे रहा है मेरे को तीन लाख रुपे की जुरुवती तो वो नहीं हो पाया मैं फंड रेस कर रहा हूं अपने लिए हना रियाबिलेशन सेंटर के लिए पर देखे गुरुजी कितने प्यारे हैं उनको जब मैंने ड्रो रोके ये अर्दास करी बाबा देखो कब तक मैं पलंग पर पढ़ा रूँगा कब तक मेरी जीवन ऐसे ही पलंग पर बिटेगा तो अब देखे गुरुजी ने एक रस्ता बताया एक फ्री निसूल्क सेवा मेरे शेयर में एक जैन का टेरिस्ट वो क्या कहते हैं तो उन्हों उन्हों के महां पर मतलब फ्री में जो भी दिव्यांग है और जो जिनके पास पैसा नहीं है उनको उनके फ्री में सेवा अच्छी फिजिकल थेरपी की कराई जाती है तो देखे ये गुरु बावा का ही चमतकार है जो उन्होंने मेरे लिए ये ढून के और ये मैसे बेजा के अब आप वाँ जाओ और आप अपने आपको सही करो और बाकी मेरा मंतल जापा और करते रहो मेरे मेरे पर मैं गुरु जी पर पून बरोसा है मेरा हर समय मेरे साथ रहते हैं और मुझे विश्वास है कि वो उनके हर नक्से का दम पर उनी के बताएवे रस्ते पर चलूँ बस मैं तो यही अर्दास करता हूँ बाकी जै गुरु जी एह ससंग जी मुझसे कोई ससंग सुनाने में कोई बूल चुक ही हो तो शमा करना मैं आगया लेना चाहूंगा ओम नमस्शिवा शीव जी सदसाई जै गुरु जी जै गुरु जी अनन्तम अनन्तम शुकराना हर पलदा शुकराना हर सांदा शुकराना सरवत्दा बला करो बाबा संगत जो संगत की जोड रही में